तो दोस्तों इस बीडियो में मैं आपसे MFA applied arts के बारे में आपसे मैं इस बीडियो में discuss करने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपसे ले discuss करने वाला हूँ की MFA applied arts का course अगर क्या होता है इसमें किस परकार के subject होते हैं, अधिर जय कोर्स कितने वरश का course होता है इस course का eligibility criteria क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे job profiles के वारे में आपसे में discuss करने वाला हूँ की अगर आप इस course को आप पुरा कर लेते हो आपको किस परकार की job मिल सकती है तो जैस सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हो educational words touch या ना तो दोस्तों आपस की वीडियो में मैं आपसे discuss करने वाला हूँ MFA Applied Arts के बारे में और दोस्तों अगर आपने 12th या graduation की class को पास कर लिया है और अगर आपको जै जानना है कि 12th या graduation की class को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से courses होते हैं तो मैंने उन वीडियो का link इस वीडियो के description में दे दिया है आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आप मेंसे करी students का दोस्तोर डाउट होता है कि MFA Applied Arts का course आकर क्या होता है तो दोस्तों मैं आपको उताना चाहता हूँ कि MFA का मतलब होता है Master of Fine Arts और MFA Applied Arts का जो course है वो एक post graduate level की degree का course होता है तो जाए course काफी creative course है अगर आप creativity को काफी जादा पसंद करते हो तब आपको जाए course काफी अच्छा benefit दे सकता है तो इस course को करने के बाद आप जो designer की जो जो होवे उसे भी आप हासिल कर सकते हो अभी आपसे मैं course duration के बारे में आपसे में discuss करने वाला हों कि जाए course आकर कितने वरश का course होता है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जाए course दो वरश का course होता है तो इस course में admission लेने के लिए दोस्तों आपको जो graduate की जो डिगरी है जानी जो graduation की जो डिगरी है उसे आपको पास करनी पड़ेगी पर जातर जो students होते हैं वो BFA applied arts का course करने के बाद ही MFA applied arts का जो course है उसे वेह करते हैं अभी आपसे में job profiles के बारे में आपसे में discuss करने वाला हूँ कि जने आप इस course को अगर पूरा कर लेते हो आपको किस परकार की job मिल सकती है तो दोस्तों आप graphic designer बन सकते हो आप animator बन सकते हो इसके इलावा दोस्तों आप जो teacher की जो job है उसे भी आप हासिल कर सकते हो तो जैसा अब आपकी personal skill और knowledge के उपर depend करता है कि आपको कौन से sector में आपको job मिल सकती है तो अभी आपसे में subjects के बारे में आपसे में discuss करने वाला हूँ कि जने आप इस course में आखिर किस परकार के जो subjects होते हैं वो आप study करते हो तो इस course में आप concepts of marketing, visualization, communication for, empowerment, foreign, business, languages, etc. जो subjects होते हैं वो आप इस course के दोरान आप study करते हो और भी इस course में कई सारे subjects होते हैं जो आपको इस course के दोरान आपको करवाई जाते हैं और मैं आपको उताना जाता हूँ कि कई universities और college के slayvers के हिसाफ से जाए जो subject हैं वो different भी हो सकते हैं तो दोस्तो इस बीडियो में मैंने आपसे MFA Applied Arts course के वारे में आपसे मैंने इस बीडियो में discuss किया है मुझे लगता है कि आपको इस बीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी परकार का कोई doubt है तो दोस्तो आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस बीडियो के description में और वी कई सारे courses के बारे में बीडियोस मिल जाएंगी आप उन्हें वहाँ जाकर वी देख सकते हो तो अंत में दोस्तो अभी आपको जै बीडियो केसी लगी अगर आपको जै बीडियो पसंद आई है तो आप बीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना